जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel commando academy में। दोस्तों आज का जो वीडियो हमारा, आपको काफी दिन से rpf constable की भर्ती को लेकर एक अपडेट चाहिए थी। मैंने बहुत पहले वीडियो डाला था कि अगर rpf constable का कोई नोटिस नहीं आ रहा है तो आपको चिंतित होने की जरूरत नहीं है, वैकेंसी साल के अंदर अंदर आ जाएगी। अब आप जो मेरे पीछे एक नोटिस देख रहे हैं rpf constable का ही है, और अब मैं आपको बताऊंगा इसकी कितनी भर्ती आने वाली है, कितने पदों पर भर्ती आने वाली है। तो जो बच्चे इस भर्ती का इंतजार कर रहे थे ये उनके लिए बहुत अच्छी न्यूज है। एक मैं स्पेशली इसका रीजन बताता हूँ। एक तो इसमें एज जो SSC GD में 18 से जो 23 रहती है वो इसमें 18 से 25 रहती है, एक तो रीजन ये। दूसरा जो इसका रीजन है वो दूसरा रीजन ये है कि इसमें हाइट कम चाहिए होती है। तो काफी बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी हाइट 1 सेमी 2 सेमी के कारण SSC GD में बाहर आए हुए हैं, उनका भी इसमें फायदा हो जाता है। तो अब ये वैकेंसी कब आएगी, कितने पदों पर आएगी, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी बताते हैं। ध्यान रखना rpf constable के साथ में एसआई की वैकेंसी भी आती है, तो जो बच्चे ग्रेजुएट है उनके लिए भी बहुत अच्छा है, ठीक है। ये जो नोटिस है आपने देख लिया, अगर नहीं देखा इसको अच्छे से देखना तो Commando Academy का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, तो Commando Academy के नाम से, ठीक है। वहां पर आपको हर एक भर्ती के बारे में सबसे पहले नोटिस मिल जाता है। वैसे आपको ये ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ये क्या लाड लो, यहाँ पर आप देखो ये एक ऑर्डर है, ठीक है। ये डेट अगर यहां से जो डेट है वो हटा दी गई है, बाकी देखिए कब का है, कौन से महीने का, दस दो हजार तेईस का। इसके आगे की डेटें बताऊंगा मैं आपको। और ओरिजिनल है भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, रेल मंत्रालय, ministry of rail, railway board. इस नोटिस में क्या बताया गया है, इस नोटिस में बताया यह गया है कि जो rpf constable की जो भर्ती होगी तो इसका जो फिजिकल है वो तो कराएगा rpf, ठीक है। जो भी इसके फिजिकल मापदंड है वो कौन कराएगा, rpf. इससे पहले पेपर भी rpf कराता था, लेकिन इस बार क्या किया गया है कि इसका फिजिकल कौन कराएगा, rpf, लेकिन इसका पेपर कौन कराएगा, rrb, railway recruitment board, ये कराएगा इसका पेपर। इसके बारे में ये पत्र लिखा गया है। अगर आप देखोगे तो यहां पर एक नीचे डेट दी गई है जिसमें स्पष्ट किया गया है कि इसका जो फाइनल अपडेट है वो कब तक आ जाना चाहिए, सोलह दस दो हजार तेईस तक आ जाना चाहिए। ये नहीं, ये नोटिस जारी डिपार्टमेंटली, मैं आपको सीधा सीधा समझाता हूँ, डिपार्टमेंटली rpf constable की जो भर्ती है उसके लिए नोटिस जारी कर दिया गया है कि ये भर्ती होने वाली है, जिसका फिजिकल का जिम्मेदारी वो rpf को दी गई है, इसके पेपर की जिम्मेदारी आरआरबी जो कि रिक्रूटमेंट रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड है उसको दी गई है। ये फिक्स कर दिया गया है इस नोटिस के माध्यम से। और आप सभी को पता है तभी फिक्स किया गया है जब भर्ती आने वाली है, अगर भर्ती आने वाली नहीं तो इसकी चर्चा है, ठीक है। तो ये वैकेंसी तो आने वाली है। अब कितने पदों पर आने वाली है, तो मैंने आपको एक पिछला जो वीडियो बताया था ना, तब मैंने बताया था कि ये वैकेंसी 2018 वाली है। कब की है, 2018 वाली ये वैकेंसी, ठीक है। 2018 में ये वैकेंसी 9700 पदों पर आने वाली थी, सिर्फ किसकी, constable की। इसमें एसआई के लगभग 1100 कुछ पोस्ट थी। अगर उस समय वैकेंसी आती तो 10,000 पदों पर आती। अब आपको पता है 2018 से अब इस समय कौन सा हो गया है, 2023, यानी 5 साल का समय, 5 सालों में rpf में कोई भी भर्ती नहीं हुई है।
कोई भी भर्ती नहीं हुई है लाडलो, ध्यान रखना, कोई भी भर्ती नहीं हुई है। तो पाँच साल का ये बहुत बड़ा गैप है। तो अब ये वैकेंसी लगभग इक्कीस हजार पदों पर होने वाली है। अब आप बोलोगे सर आप लगभग बता रहे हो, पक्का होगी कि नहीं होगी? मैं आपको बता दूं इक्कीस हजार बीस हजार से प्लस वैकेंसी आपकी रहेगी रहेगी जो भी बच्चे rpf का इंतजार कर रहे हैं। साथ ही बता देता हूं इसकी जो प्रोसेस है, जो बच्चे पहली बार देख रहे हैं rpf की भर्ती, मैं आपको बता दूं रेलवे पुलिस के लिए स्पेशली इसमें एसआई भी आएगी, ठीक है, और constable की दोनों पदों पर आएगी। इसके जो क्राइटेरिया वो भी आपको समझा देता हूं। सबसे पहले इसमें होता है एग्जाम। अब एग्जाम में क्या होता है, एग्जाम में इसके आपके पास में क्वेश्चन आते हैं 120, जिसमें जीके के 50 क्वेश्चन 50 नंबर के होते हैं, मैथ के 35 क्वेश्चन 35 नंबर के होते हैं, रीजनिंग के 35 क्वेश्चन 35 नंबर के। कुल मिलाकर हो गए कितने क्वेश्चन, 120 क्वेश्चन। 120 क्वेश्चन के लिए समय 90 मिनट, यानी डेढ़ घंटे का आपको समय इसमें मिलता है, ध्यान रखना। डेढ़ घंटे में आपको ये 120 क्वेश्चन सोल्व करने होते हैं। और ये तीन ही आते हैं। अब कई बच्चे पिछली बार मैंने वीडियो बनाई तो बोला सर हिंदी आती है, इंग्लिश आती आती नहीं है भाई, वो यही पेपर है। क्या सिलेबस में इस बार बदलाव हो सकता है? चांसेस बहुत कम है बदलाव हो, लेकिन हाँ आरआर भी ले सकते तो हो सकता है इस बार कुछ नया ऐड कर दे या कुछ पुराना हटा दे, उसके चांसेस है। ये पिछला जो सिलेबस था इसका अब तक का यही था, इसमें कोई संदेह नहीं। नेगेटिव मार्किंग इसमें 1.3 की वो सेम रहेगी, इस बार भी वही रहेगी, नेगेटिव मार्किंग में बदलाव नहीं किया जाएगा। साथ इसका जो नहीं बदलेगा एज क्राइटेरिया 18 से 25 ओबीसी के लिए प्लस तीन हो जाएगा और एससी एसटी के लिए प्लस पांच। साथ ही एक चीज की और आपको बता दूं कि ये वैकेंसी आएगी तो इसमें एज में छूट भी आएगी, तो जो 25 से ऊपर है लगभग 28 साल तक के, उनके लिए भी इस भर्ती में एलिजिबल होंगे वो बच्चे भी, क्योंकि कम से कम तीन साल की इसमें छूट इसलिए मिलेगी कि ये वैकेंसी 2018 के notification के आधार पर आएगी, तो पाँच साल डिले है, पाँच साल की छूट तो शायद मिलना मुश्किल है, लेकिन तीन साल की छूट जैसे SSC GD में भी मिली थी, जबकि वो वैकेंसी तो केवल एक साल डिले थी, फिर भी तीन साल की छूट। इस वैकेंसी में तो हंड्रेड परसेंट चांस है कि आपको तीन साल की छूट दी जाएगी। तो जो भी बच्चे जिनका एज क्राइटेरिया ऊपर भी हो गया वो भी ध्यान देना इस वैकेंसी पे, और ये अब जल्दी आने वाली है क्योंकि इसके नोटिस आ गए सोलह दस के बाद में, हो सकता है कि अगले पाँच या दस दिन के बाद में आपको इसकी संपूर्ण notification भी देखने को मिल जाए। पूरे चांसेस है इस बात के कि अक्टूबर के माह में आपको देखने को मिल जाए rpf की वेबसाइट पे भी, ठीक है। फिजिकल का जो इसका स्टैंडर्ड है बहुत अच्छा रहता है, यानी इसमें फिजिकल अच्छा होना पड़ता है हर एक बच्चे का। देखो मेल के लिए हाइट होती है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, वहीं लड़कियों के लिए हाइट होती है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। एस सी के जो लड़के हैं उनके लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर, एस सी एस टी की लड़कियों के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर। रनिंग इसमें सोलह सौ मीटर होती है, लड़कों के लिए साढ़े छः मिनट का समय रहता है, लड़कियों की आठ सौ मीटर की रनिंग जिसके लिए चार मिनट का समय रहता है। ये इसका फिजिकल स्टार्टिंग। इसके बाद में इसमें एक चीज और है ध्यान रखना फिजिकल में, लॉन्ग जंप लड़कों के लिए बारह फीट, लड़कियों के लिए नाइन फीट। हाई जंप थ्री पॉइंट नाइन होता है लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए होता है तीन फीट। ये इसका होता है हाई जंप, ठीक है। ये इसका फिजिकल। और इसके बाद में होता है लाडलो मेडिकल।
अब मैं आपको बता दूं वैकेंसी बिल्कुल ये मान के चलिए कि आ गई है दरवाजे पे। तैयारी में जुट जाइए, बहुत अच्छे तरीके से जुट जाइए ताकि आप सफल हो सके। ठीक है, दरवाजे पे आ हंड्रेड परसेंट है कि अक्टूबर के या नवंबर स्टार्टिंग में आपको इसकी notification और उसकी सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी। और जहां तक मुझे लगता है कि इस बार फरवरी मार्च तक इसका एग्जाम भी आपके सामने आ जाएगा लाड। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।